Hello students, welcome back GAJVAKRA ACADEMY, myself Randeep Singh and हम डिस्कस कर रहे हैं applied mathematics class 12 chapter 4 determinants. Example number 1 से डिस्कस करेंगे। क्या कह रहा है देखो, बिल्कुल आसान है, सारा हमने Introduction पार्ट में सीख लिया, डिटरमिनेंट, माइनर्स, कोफैक्टर सब कुछ, तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली। देखो फर्स्ट क्या कह रहा है, यहाँ पर ये दो ब्लॉक दिखते ही मुझे समझ आना चाहिए कि ये क्या है, डिटरमिनेंट है। क्या सॉल्व करना है, मल्टीप्लाई करेंगे इन दोनों को, बिल्कुल तो कर दो मल्टीप्लाई। पहले टू एक्स को इससे मल्टीप्लाई करो, फिर बीच में एक फॉर्मूले का माइनस आएगा, फिर थ्री एक्स को मल्टीप्लाई करो माइनस थ्री से इक्वल में थ्री दे रखा है, टू एक्स को इससे करो टू एक्स स्क्वायर माइनस का टू टू जा four x minus minus plus three three जा नाइन एक्स इक्वल्स टू थ्री, ठीक है। टू एक्स स्क्वायर कितना हो गया ये, प्लस का फाइव एक्स और माइनस का थ्री इक्वल्स टू जीरो, ठीक है। अब टू थ्री जा हो गया है आपके पास सिक्स, वैल्यू है फाइव, क्या करें ऐसा, two x square minus three equals to zero, minus का two x, okay six and one लेना पड़ेगा अपन को, इसका मतलब सिक्स एक्स और नेगेटिव का वन एक्स, मल्टीप्लाई करेंगे तो नेगेटिव का हो जाएगा और सब्सट्रैक्ट करेंगे तो ये आ ही जाएगा। टू एक्स कॉमन लिया तो एक्स प्लस सिक्स बचेगा आपके पास। यहाँ देखो x plus six minus one से तो काम बन ही नहीं रहा है, एक मिनट रुको, सिक्स एक्स में से वन एक्स गया तो फाइव एक्स होगा और मल्टीप्लाई करेंगे तो नेगेटिव का सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा। ओके, फिर कॉमन लेने पे काम नहीं बन रहा, वन एक्स को आगे ले लो फिर, इसका मतलब एक मिनट, हाँ नेगेटिव का वन एक्स यहाँ कर दो और ये क्या वैल्यू थी आपके पास, पॉजिटिव का सिक्स एक्स। अब ठीक है, ठीक है, अब कॉमन लो इसमें से, इसमें से क्या कॉमन आ जाएगा एक्स, तो यहाँ क्या बचेगा टू एक्स माइनस वन, यहाँ देखो टू एक्स माइनस वन, बाहर क्या बचेगा आपके पास नेगेटिव का थ्री या पॉजिटिव का थ्री, थ्री से क्या सिक्स और ये नेगेटिव थ्री। देखो टू एक्स माइनस वन और x plus three equals to zero. अब ध्यान देना two x minus one equals to zero है तो एक्स का वैल्यू हाफ आ रहा है और x plus three equals to zero है तो एक्स का वैल्यू माइनस थ्री आ रहा है। अब ये दो दो आंसर आ रहे हैं, हम बेशक दोनों आंसर को कंसिडर करते अगर यहाँ पे एक कंडीशन नहीं देता। ये बोल रहा है find the integral value of x, यानी कि इंटीजर्स है, बट एक्स इज इंटीजर। अगर एक्स इंटीजर है तो ये वैल्यू तो हो ही नहीं सकती, ठीक है। So x not equals to half, x equals to minus three is our answer. बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है? Example number 1 completed.